रहोनी शूट आउट केस में दिल्ली पिलिस की क्राइम ब्रांच को बड़ी काम्याभी हाथ लगी है जी हाँ जिस तीसरे शूटर की तलाश में लगातार छापे मारी चल रही थी उस तीसरे शूटर को गिरफतार कर लिया गया है गिरफतार शूटर की पैचान आसिश चोधरी के तोर पर हुई है अब क्राइम ब्रांच गैंक्स्टर आसिश को भी पूस्ताच के लिए जल्दी ही रिमांट पर ले आएगी आसिश चोधरी भी जितेंदर गोगी की हत्या के लिए रची गई साजिस में शामिल था तीशरे शूटर को टिल्लू ने रोणी कोट बेजा था और उसे मोनु नेपाली बताया गया लेकिन पुलिस जाच में साफ हुआ कि मोनु नेपाली तो पहले ही मारा जा चुका है लेकिन जब नवीन बाली से कड़ी पूस्ताच हुई तो तीसरे शूटर का नाम सामने आ ही गया दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने गैंस्टर गोगी की हत्या में शूटरों को पनाह देने वाले उमंग और विने के अलावा क्राइम ब्रांच ने दोनों को पूस्ताच के लिए पुलिस रिमांड पर लिया है